Hello friend, Gayathri home making channel में आपका स्वागत है। फिर से हाजिर हैं हम आपके लिए एक नई recipe लेके। तो चलिए फ्रेंड, बनाना स्टार्ट करते हैं। आज की recipe है हमारी गेहूं के आटे से। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने एक कटोरी गेहूं का आटा ले लिया है, ये हमने छान लिया है और ये नॉर्मल आटा है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। और यहाँ पे हमने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, ये आटा हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमने इसमें लिया था एक कटोरी आटा और उससे आधी लेंगे हम सूजी। तो ये हमने आधी कटोरी सूजी ले ली है, ये हम इसमें ही ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मोइन के लिए इसमें थोड़ा सा डालेंगे एक चम्मच ऑयल। तो इससे हमारा क्रिस्पी और सॉफ्ट भी और बहुत ही खस्ता नाश्ता हमारा बनके तैयार होगा। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, इसमें हम थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे और इसको हम इस तरीके से स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधे चम्मच इसमें हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तो ये भी हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। तो देखिए इसका अब हम आटा लगाएंगे। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक आटा लगा के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सॉफ्ट आटा लगा के तैयार कर लिया है। इसको हम थोड़ी देर रेस्ट पे रख देंगे तो आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, इसको हम रखते हैं फ़िलहाल एक तरफ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, हमने एक थाली ले ली है। इसमें हम डाल देंगे ग्रेट किए हुए दो आलू। तो ये हमने पहले बॉईल कर लिए थे, फिर इनको हमने ग्रेट कर लिया है। तो बहुत ही चटपटी सी और टेस्टी सी हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। यहाँ पे हमने एक शिमला मिर्च ले लिया है, इसको हमने इस तरीके से चॉप कर लिया है। तो ये हम इसमें डाल देंगे और स्वाद के अनुसार हरी मिर्च ले लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। इसमें हम थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और इसमें क्योंकि हरी मिर्च हमने पहले से डाली हुई है इसलिए हम चिली फ्लेक्स थोड़ा ही डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। इसको चटपटा फ्लेवर देने के लिए इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे। आधी चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे। आधी चम्मच हम इसमें सौंफ डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और आधी चम्मच इसमें जीरा डाल देंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, स्टफिंग हमारी रेडी है। इसको एक तरफ रखते हैं। तो देखिए फ्रेंड, दस मिनट हो चुकी है, आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। इसको हम एक बार इस तरीके से सॉफ्ट गूंथ लेंगे।
देखिए फ्रेंड, ये हमने अच्छे से इसको गूँथ लिया है। गूँथने के बाद इसके हम तीन हिस्से कर लेंगे। तो ये हमने तीन हिस्सों में इसको डिवाइड कर दिया है। देखिए फ्रेंड, इसको हम इस तरीके से लोई बना लेंगे। अब दो हिस्से हम एक तरफ रख देते हैं और एक ले लेते हैं। देखिए फ्रेंड, एक हमने ले लिया है। इसमें हम थोड़ा सा आटा लगाएंगे जिससे कि ये चिपके ना, और इसको हम इस तरीके से राउंड करके लोई बना लेंगे और इसको अब हमें बेलना है। देखिए फ्रेंड, एक हमने बेल के तैयार कर ली है। इसको हम रख लेते हैं एक प्लेट में। तो देखिए इस तरीके से, और दूसरी भी हम इसी तरीके से बेलेंगे, मतलब तीनों ही हम बेल के रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये तीनों हमने इस तरीके से बेल के तैयार कर लिए हैं। अब इसमें से हम एक उठा लेंगे। देखिए फ्रेंड, हमने इसको एक उठा लिया है। अब यहाँ पे हमने कटर ले लिया है, तो ये हमने पिज़्ज़ा कटर लिया है। इसको हम इस तरीके से कटिंग करेंगे इसकी, और इसको हमें आठ भाग में काट लेना है। तो ये हमने चार हिस्से कर दिए हैं। अब इसके हम छः हिस्से कर दिए और ये हमारे आठ हिस्से हो चुके हैं इसके। तो देखिए इस तरीके से कटिंग करने के बाद फ्रेंड देखिए इस पे हम रखेंगे बीच में इस तरीके से कटोरी, कोई भी आप बीच में इसको सेट कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड, सेट करने के बाद यहाँ पे लगाएंगे टमाटो केचप। तो यहाँ पे हम हर पीस पे इस तरीके से थोड़ी थोड़ी केचप लगा देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे टमाटो केचप लगा दिया है और जो स्टफिंग बना के रखी थी वहाँ पे एक एक चम्मच हम स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग की हमने इस तरीके से शेप बना ली है और वो रखेंगे इस तरीके से। स्टफिंग हमने इस तरीके से रख दी है। रखने के बाद फ्रेंड इसको अब हम हटा लेंगे और यहाँ से हमें इसको इस तरीके से राउंड करना है। इनको हम इस तरीके से राउंड करेंगे अच्छे से दबाते हुए इस तरीके से इनको राउंड करना है। आप देख सकते हो इनको हम इस तरीके से चिपकाएंगे, इस तरीके से, इस तरीके से इनको कवर कर देंगे। और देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हम सारे बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, एक हमने इस तरीके से बना के तैयार कर लिया है, प्लेट में रख लिया है। आपको इसी तरीके से हम और बना के दिखाते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड, ये सारी हमारी पोटली बन के तैयार हो गई है। जो हमने पहले से रोटी बेल के रखी थी, अब देखते हैं उसका क्या बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, एक रोटी हमने इस तरीके से इस पर रख ली है। रखने के बाद जो हमने स्टफिंग बनाई थी वो हम इसके ऊपर रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड, स्टफिंग हमने फैला दी है। ऊपर से ओरिगेनो डालेंगे इसमें, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और इसको हम और भी टेस्टी बनाने के लिए थोड़ा सा ओरिगेनो ऊपर से डाल देंगे। तो ये हमने इस तरीके से स्प्रिंकल कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड, ऊपर से हमने इस पर ओरिगेनो स्प्रिंकल कर दिया है। और यहाँ पर देखिए थोड़ी सी टमाटो केचप है, उसको हम इस तरीके से थोड़ा थोड़ा फैलाएंगे। तो इस तरीके से हम स्टफिंग के ऊपर लगा देंगे। और देखिए फ्रेंड, जो हमने रोटी दूसरी बना के रखी थी वो हम इसके ऊपर लगाएंगे इस तरीके से और इसको कवर कर देंगे। इसको हम अच्छे से चिपकाएंगे। और यहाँ पे हम इस तरीके से एक बैचलर ले लेंगे और इसको इस तरीके से हम इसको दबाएंगे। देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमने इसको अच्छे से सेट कर लिया है। सेट करने के बाद यहाँ पे हमने इस तरीके से एक ग्लास ले लिया है और इसके हमें इस तरीके से एक साइज के पीस बना लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से इस तरीके से आपका आधा रह जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, वो भी आपका बहुत टेस्टी बनेगा। तो देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमने इसको कटिंग कर लिया है और यहाँ से हम इसको उठाएंगे एक एक करके। तो देखिए फ्रेंड, इसको हम अच्छे से चिपका लेंगे। तो देखिए एक ही बार में हमारे ये कितने सारे बन के तैयार हो गए। इनको हम प्लेट में रख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारे एक ही बार में दो टेस्टी से नाश्ते बन के तैयार हो गए हैं और वो भी गेहूं के आटे से। तो देखिए फ्रेंड, स्टफिंग जो ली थी वो भी हमने एक ही ली है और जो हमने डो बना के रखा था वो भी, बस एक तरीका चेंज हो गया। एक ही बार में हमने दो नाश्ते बना के तैयार कर लिए हैं और आपको बहुत पसंद आएंगे। तो चलिए फ्रेंड, इनको हम कर लेते हैं डीप फ्राई। तो देखिए फ्रेंड, गैस की तरफ आ चुके हैं। एक कढ़ाई में हमने ऑयल गरम कर लिया है। तो ऑयल हमारा गरम हो चुका है। एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये हमने सारे डाल दिए हैं। तो देखिए फ्रेंड, अभी तक हमने इसका हाई फ्लेम का रखा था, अब इसका हमने फ्लेम जो है वो मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम इसलिए किया है जिससे कि ये क्रिस्पी बने और अंदर तक अच्छे से सिक जाए। इनको हम इसी तरीके से अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इनको फ्राई करेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा कलर आ गया है और ये अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमने इनको फ्राई करा है। और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। इनको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो देखिए फ्रेंड, यकीन नहीं करेंगे आप, आटे से बनके इतना क्रिस्पी नाश्ता हमारा तैयार हुआ है और आप इनकी आवाज़ सुन सकते हो। इसी तरीके से हम दूसरा बैच तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, गेहूं के आटे से बाजार से भी कहीं ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता हमारा घर पे ही बनके तैयार हो जाता है। तो ये लीजिए फ्रेंड, देखिए हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है, इतनी फटाफट बनता है। तो देखिए फ्रेंड, ये बाजार से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी नाश्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। आप बाहर से समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी जो भी आप खाते हो उससे कहीं ज़्यादा अच्छा है, आपको बहुत पसंद आएगा। तो आप अंदर से देख सकते हैं ये कितने अच्छे से सिक गया है और कितना अच्छा बना है। स्टफिंग आप देख सकते हो अच्छे से पक के तैयार हो गई है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम इसको टमाटो केचप के साथ खाने वाले हैं और आप चाय के साथ जैसा आपका मन करता है, हरी चटनी पुदीने वाले के साथ जैसा आपका मन करता है वैसे ट्राई कर सकते हो। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलिए। इसी के साथ दोस्तों अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई recipe के साथ।